नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज beans ki sabji बना ली जाए। तो यहाँ पे मैंने इसको बहुत अच्छे से धो के और काट लिया है आलू के साथ। और यहाँ पे मैं लूँगी लहसुन और प्याज और कुछ टमाटर। चलिए अब इसको बघारते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई में चढ़ा लिया है तेल। और तेल के गर्म होते ही मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। देखिए जीरा थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है तो मैंने इसमें लहसुन डाल दिए हैं और लहसुन भी पक गए हैं तो अब मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। प्याज को थोड़ा सा ही सॉफ्ट करना है, उसमें मैं बीन्स और आलू डाल दूँगी। मेरे प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, अब मैं इसे ढाँक के थोड़ी देर पकाऊँगी। अब ये देखिए खोल के देखते हैं तो ये थोड़े से पक गए हैं। अब मैं इस स्टेज में इसको थोड़ी देर चलाऊँगी और इसी स्टेज में मैं इसमें स्वाद अनुसार डाल दूँगी नमक और फिर उसी के साथ मैं इसको फ्राई करूँगी। नमक के साथ ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाएंगे और आलू भी सॉफ्ट हो जाएंगे। तो अब नमक मैंने डाल दिया है, अब मैं इसे ढाँक दूँगी कुछ देर के लिए। तो ये देखिए कितने अच्छे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो अब मैं डाल दूँगी टमाटर और सारे मसाले डाल दूँगी, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, और इसे उसी के साथ बहुत अच्छे से पकाऊंगी ताकि सारे मसाले भी अच्छे से पक जाएं और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएं। तो ये देखिए मेरी beans ki sabji बन के हो चुकी है बिल्कुल तैयार। अब मैं आपको इसको निकाल के दिखाती हूँ। मैंने यहाँ साइड में थोड़ी सी अपने बेटे के लंच बॉक्स के लिए निकाल के रखी हुई है। मैं टमाटर हटा रही थी क्योंकि वो टमाटर बिल्कुल नहीं खाता है। तो ये देखिए अब मेरी सब्ज़ी बन के हो चुकी है बिल्कुल तैयार। तो आप ज़रूर बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी। Thanks for watching.